अगर आपके गले में म्यूकस या बलगम की, माफ करना, गले में हमेशा बलगम जमा रहता है, तो आज के वीडियो में हम नमक का इस्तेमाल करके उससे छुटकारा पाने की बात करेंगे। ये तरीका बेहद आसान है। इस प्रॉब्लम को विभिन्न तरीकों से ठीक करने पर बनाए गए तीन वीडियोस की सीरीज का ये भी एक वीडियो है। इसलिए अगर आपके साइनस में म्यूकस है या कान के अंदरूनी हिस्से में म्यूकस है या म्यूकस आपके टॉन्सिल्स से निकल रहा है, अगर ये आपके गले में जमा रहता है तो हम इन पर बात करेंगे। शायद आपको ये बात मालूम होगी कि नमक असल में बैक्टीरिया, फंगल, यीस्ट और मोल्ड की स्थिति में काफी मदद करता है। क्या आप जानते हैं कि कच्चे मीट को बैक्टीरिया से बचाने के लिए उस पर नमक का लेप लगाया जाता है? क्या आप जानते हैं कि जब आप साउरक्राउट बनाते हैं तो उसमें मौजूद बैक्टीरिया बढ़ने लगता है और पत्ता गोभी को फर्मेंट करने लगता है? लेकिन जब आप बैक्टीरिया को रोकना चाहते हैं तो आप उस पर नमक छिड़क देते हैं, जिससे साउरक्राउट की प्रोसेस संतुलित हो जाती है। मैं आपको समझाना चाहता हूं कि नमक माइक्रोब्स के साथ क्या करता है। आप देख सकते हैं कि मैंने यहां एक चार्ट बनाया है। अगर हम किसी बैक्टीरिया, फंगस या मोल्ड पर नमक छिड़कते हैं तो नमक का कंसंट्रेशन अंदर के मुकाबले बाहर बहुत ज्यादा हो जाता है। इन माइक्रोब्स के अंदर पानी होगा और पानी नमक के कंसंट्रेटेड मिश्रण की ओर प्रभावित होता है। इसलिए पानी सेल से बाहर निकलने लगेगा, पानी इस जगह पर इकट्ठा होने लगेगा और बैक्टीरिया में पानी की कमी कर देगा और बैक्टीरिया एक मृत कण में बदल जाएगा। इसलिए नमक डिहाइड्रेशन की मदद से बैक्टीरिया, फंगस, मोल्ड और यीस्ट का खात्मा कर देगा। नमक एक बढ़िया काम ये भी करेगा कि ये म्यूकस या बलगम को पतला करने में मदद करेगा। कभी कभार लोगों के गले या छाती में मोटा बलगम जमा हो जाता है और वो आसानी से बाहर नहीं निकलता। आप नमक की मदद से उसे पतला करके शरीर से बाहर निकाल सकते हैं। नमक उसी सिद्धांत पर काम करता है। ये म्यूकस के अंदर से पानी को बाहर निकालता है, उसे तोड़ता है और म्यूकस को पतला कर देता है। यहां दो काम चलते रहते हैं। यहां माइक्रोब का विकास रुकने लगता है और माइक्रोब की मौत हो जाती है। इसके बाद म्यूकस या बलगम पतला हो जाता है। इसलिए ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन के लिए बहुत अच्छा है। आपको पोस्ट नेसल साइनस ड्रिप का भी सामना करना पड़ सकता है। इसमें म्यूकस आपके साइनस के पिछले भाग से होता हुआ आपके गले में पहुंचने लगता है। एक ऐसी सिचुएशन भी पैदा हो सकती है जहां कान में इन्फेक्शन के कारण म्यूकस कान की दोनों नलियों में इकट्ठा हो जाता है। ये म्यूकस भी आपके गले तक पहुंच सकता है। इसलिए आप गले के इन्फेक्शन से छुटकारा पाने की कोशिश करते रहते हैं, लेकिन म्यूकस कान से गले तक पहुंचता रहता है। इसलिए कान का इन्फेक्शन भी गले को प्रभावित कर सकता है। आपको समझना होगा और कंट्रोल करना होगा कि म्यूकस कहां से पैदा हो रहा है। अगर इन्फेक्शन साइनस में है तो आपको उसे भी कंट्रोल करना होगा। इसलिए ये म्यूकस साइनस, कान, यहां तक कि टॉन्सिल्स से भी पैदा हो सकता है। टॉन्सिल्स छोटे छोटे इम्यून ग्लैंड्स होते हैं और ये गले के पिछले भाग में स्थित होते हैं, जिनमें सूजन आ सकती है। खासकर ऐसा बच्चों में देखा जाता है और इन्फेक्शन इसका कारण हो सकता है।
सच तो यह है कि टॉन्सिल्स इन्फेक्शन से लड़ने की कोशिश करते हैं और माइक्रोब को शरीर के भीतर घुसने से रोकने का भरपूर प्रयास करते हैं। ये मोर्चाबंदी करते हैं, इन्फ्लेमेशन पैदा करते हैं और कई बार इसके कारण आपके गले में खराश भी होने लगती है। कुछ स्थितियों में म्यूकस एसोफेगस के जरिए गले तक पहुंच सकता है क्योंकि शायद आपको एसिड रिफ्लक्स है, जिसके कारण एसोफेगस में जलन पैदा हो सकती है, या ऐसा भी हो सकता है कि आपके फेफड़ों में जमा बलगम आपके गले में पहुंच रहा है। नमक से जुड़े ऐसे कई काम हैं जो आप कर सकते हैं। आपके पास बहुत ज्यादा खर्चीले और बेहद कम खर्चीले विकल्प हैं। चलिए सबसे कम खर्चे वाले तरीके से शुरुआत करते हैं। आप एक चम्मच समुद्री नमक ले सकते हैं। जहां तक नमक की बात है तो मैं बिल्कुल सलाह नहीं दूंगा कि आप रिफाइंड नमक का इस्तेमाल करें क्योंकि उसमें कई सारे एडिटिव मिलाए जाते हैं, एंटी केकिंग एजेंट डाला जाता है और आपको मालूम नहीं है कि उस रिफाइंड प्रोडक्ट को किस जगह से प्राप्त किया गया है। मैं सलाह दूंगा कि आप एक अच्छे रॉक सॉल्ट की तलाश करें जिसे सुरक्षित रखा गया है, जो प्लास्टिक और समुद्र के प्रदूषण के संपर्क में नहीं आया है। कई बार लोग हिमालयन सी सॉल्ट का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मैं ये बताना चाहता हूं कि यदि आप उस थेरेपी को आजमाते हैं जिसकी मैं सलाह देने वाला हूं, जब आप इनका कोई पैकेट खरीदते हैं जिनके बारे में मैं आपको समझाने वाला हूं, इसमें इसका खुद का रॉक सॉल्ट मौजूद रहता है। इसलिए उस स्थिति में आपको उसमें हिमालयन सी सॉल्ट डालने की जरूरत नहीं है क्योंकि उसमें थोड़ा ज्यादा आयरन मौजूद रहता है। लेकिन कुछ पैकेटों में सोडियम क्लोराइड भी डाला जाता है। उदाहरण के लिए मान लेते हैं कि आप वो पैकेट नहीं खरीदते, आप शुद्ध समुद्री नमक का ही इस्तेमाल करते हैं, तो हिमालयन सी सॉल्ट उसका एक बहुत अच्छा विकल्प है। करना यह है कि आपको समुद्री नमक की एक चम्मच को एक गिलास पानी में घोलना है और उसे पी जाना है। अगर आप इस नमकीन पानी को पिएंगे तो उससे आपके मुंह और गले का एरिया उस नमक के संपर्क में आएगा। इसके साथ ही नमक आपके शरीर में पहुंच जाएगा और आपके ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम को मजबूत करेगा, जो विशेष रूप से फ्लाइट या फाइट कार्यप्रणाली पर ध्यान केंद्रित करता है। इससे ये सिस्टम बेहतर हो जाएगा। कुछ लोगों को नमक का पानी पीते ही अच्छे परिणाम मिलना शुरू हो जाएंगे। नमक को पानी में घोलने से पहले आपको पानी को थोड़ा गर्म कर लेना है ताकि नमक पानी में पूरी तरह से घुल जाए। आपके पास दो विकल्प हैं। आप उस पानी को पी सकते हैं या आप उससे गरारे कर सकते हैं। गरारे करके आप अपने गले के पिछले भाग को समुद्री नमक के संपर्क में ला सकते हैं और आपका इम्यून सिस्टम बेहतर होने लगेगा क्योंकि इससे माइक्रोब मर जाएगा और म्यूकस पतला होने लगेगा। इसलिए नमक के पानी के गरारे बहुत अच्छे साबित होते हैं। लेकिन ध्यान रखें कि गरारे करने के लिए आपको पानी में नमक को पूरी तरह मिलाना होगा। आप नमक के पानी में एक चम्मच एप्पल साइडर विनेगर भी मिला सकते हैं। मैं फेयर चाइल्ड कंपनी के एसीवी की सलाह दूंगा क्योंकि ये ज्यादा कंसंट्रेटेड और ज्यादा शुद्ध होता है। मैं आपको बता दूं कि एप्पल साइडर विनेगर पीएच को बदलता है और माइक्रोब को मार देता है। इसके जरिए हम माइक्रोब को डिहाइड्रेट करेंगे, म्यूकस को पतला करेंगे और एसिटिक एसिड के रूप में एप्पल साइडर विनेगर मिलाकर माइक्रोब का सफाया भी कर देंगे। मैं आपको इस कंसंट्रेटेड एसिड को सीधा अपने शरीर में डालने के लिए नहीं कह रहा हूं क्योंकि इससे शरीर का अंदरूनी हिस्सा जल सकता है। खासकर ऐसा करने से गले की खराश ज्यादा बढ़ सकती है। आपको एक गिलास पानी में इसकी एक चम्मच ही डालनी है, जिससे ये ज्यादा डाइल्यूट हो जाएगा। नमक और एप्पल साइडर विनेगर एंटीबैक्टीरियल और सूजन रोधी प्रभाव पैदा करने के लिए बड़ी अच्छी तरह काम करते हैं।
मैं आपको नेति करने की भी सलाह दूंगा। नेति के जरिए आप अपनी नाक के एरिया को नरम बनाते हैं। आप हल्के गर्म पानी में थोड़ा नमक डालते हैं और नेति पॉट की मदद से उसे अपने साइनस से प्रवाहित करते हैं। आप एक नाक से पानी को डालते हैं और पानी दूसरी नाक से निकल जाता है। मुझे ये इसलिए पसंद है क्योंकि इसमें आप डाइल्यूट किया गया नमक वाला पानी अपने साइनस से गुजारते हैं और ये आपके साइनस को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता। आप यहाँ कोई केमिकल का इस्तेमाल नहीं करते और इससे म्यूकस पतला हो जाता है। अगर आप ये काम करेंगे तो आपको दिखेगा कि आपकी दूसरी नाक से बहुत ज्यादा म्यूकस बाहर निकलने लगा है। अगर सारा साल म्यूकस आपके गले में पहुंचता रहता है तो फंगल इन्फेक्शन इसका कारण हो सकता है, या हो सकता है कि आपके साइनस में कोई फफूंद विकसित हो रहा है, क्योंकि उससे हमें पता चल जाता है कि ये कोई मौसमी बीमारी नहीं है। आपको अपनी डाइट में भी बदलाव करने चाहिए और शुगर से दूरी बनानी चाहिए क्योंकि शुगर मोल्ड, कैंडिडा और फंगस को भोजन प्रदान करती है। जब तक कि समस्या का पूरी तरह समाधान नहीं हो जाता, आप एक दिन छोड़कर नीति कर सकते हैं। कुछ लोग डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर उनके साइनस को खुरच देता है। कुछ लोग साइनस के एरिया की सर्जरी भी करवाते हैं और उसके कारण साइनस की बेहद संवेदनशील परत खराब हो जाती है, जिसमें अच्छे बैक्टीरिया वास करते हैं जो आपको पैथोजेंस के आक्रमण से बचाते हैं। एक दूसरे वीडियो में मैंने बताया है कि आप रुई की मदद से डाइल्यूटेड किम्ची जूस की एक बूंद अपने साइनस में डाल सकते हैं, जिससे माइक्रोबायोम वहां पहुंच जाएगा और आपको काफी आराम मिलेगा। इस पर कई बढ़िया आंकड़े उपलब्ध हैं। आप एक ह्यूमिडिफायर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो लिक्विड को वेपर में बदलने का काम करता है। आप सोते समय इसका इस्तेमाल करते हैं, आप इसे ऑन करते हैं, नमक का पानी इसमें डालते हैं और आप इस मशीन को पूरी रात ऑन करके रखते हैं। ऐसा करने से इसके वेपर आपके शरीर और फेफड़ों में प्रवेश करते हैं और इससे म्यूकस को पतला करने में मदद मिलती है। अगर आपको इन्फेक्शन है तो मैं आपको सलाह दूंगा कि आप सोते समय अपने ऊपर कंबल डालें, जिससे आपको गर्माहट मिलेगी, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि इन्फेक्शन आपके रेस्पिरेटरी एरिया के निचले या ऊपरी भाग में हो सकता है और वायरस के कारण ये इन्फेक्शन पैदा हो सकता है। वायरस के इन्फेक्शन में एंटीबायोटिक्स काम नहीं करेंगे, इसलिए आपको अपने शरीर को गर्माहट देनी होती है ताकि आप नेचुरल तरीके से बुखार पैदा कर पाएं। इसलिए उस स्थिति में आपको एक मोटी चादर लेकर सोना है, खुद को गर्म करना है और पसीना निकालना है ताकि आप गर्मी के साथ इन वायरसों का सफाया कर पाएं। हम इन माइक्रोब्स को डिहाइड्रेशन, एसिड और गर्माहट के साथ मारने का प्रयास करेंगे। आप हेलोथेरेपी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आपके पास कुछ एक विकल्प हैं। आप किसी ऐसी जगह पर जाकर रह सकते हैं जहां नमक की गुफाएं होती हैं। आपको हेलोथेरेपी मशीनें भी मिल जाएंगी जिनमें सूखा नमक डाला जाता है, जिसके जरिए सूखा नमक हवा में छिड़का जाता है और इन मशीनों में कंपनियां खुद के द्वारा बनाया गया नमक डालती हैं जो शुद्ध सोडियम क्लोराइड नमक होता है। मुझे नहीं लगता है कि वे इसमें समुद्री नमक का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हेलोथेरेपी मशीनें थोड़ी ज्यादा महंगी आती हैं। अगर आप इन्हें खरीद सकते हैं तो इनसे आपको फायदा मिल सकता है। उदाहरण के लिए मान लेते हैं कि आप ये काम करते तो हैं, लेकिन इससे बात नहीं बनती। हो सकता है कि आपका इन्फेक्शन कान के इन्फेक्शन के कारण पैदा हो रहा है, या हो सकता है कि आपके कान की अंदरूनी नली में कोई माइक्रोब है जिसके कारण ये नलियां म्यूकस से भर रही हैं।
उसके लिए आपके पास कई विकल्प हैं। आप सेलाइन वाटर की चार से पांच बूंदें अपने दोनों कानों में डाल सकते हैं। बूंदों को कान के भीतर तक घुसने दें। सिर को थोड़ा हिलाएं और ऐसा करने से म्यूकस पतला होने लगेगा और माइक्रोब मरने लगेंगे। आप ऐसा ही कुछ डाइल्यूट किए गए एप्पल साइडर विनेगर से भी कर सकते हैं। आप कुछ बूंदे, जैसे कि चार से पांच बूंदे अपने दोनों कानों में डाल सकते हैं। ध्यान रहे कि आपको पानी में मिलाए गए एप्पल साइडर विनेगर की बूंदें ही कान में डालनी हैं। इसलिए आपके पास कई विकल्प हैं जिन्हें आप अपनी सहूलियत के अनुसार अपना सकते हैं। आप एक दूसरा काम भी कर सकते हैं। आप हर एक कान में लहसुन के तेल की एक एक बूंद भी डाल सकते हैं। ये बढ़िया तरीके से काम करती है। इससे माइक्रोब मर जाता है और ये चीज साफ हो जाती है। अगर आपको एसिड रिफ्लक्स की प्रॉब्लम है, अगर आपको उसके कारण ये समस्या हो रही है, तो आपको नीचे दिया गया एसिड रिफ्लक्स से छुटकारा पाने वाला वीडियो देखना चाहिए। आपको पता चल जाएगा कि आपको एसिड रिफ्लक्स की प्रॉब्लम है, क्योंकि आपको खाना पचाने में समस्या आएगी, सीने में जलन होगी, आपको पेट में अपच महसूस हो सकता है। आमतौर पर इसके कारण म्यूकस की समस्या पैदा नहीं होगी। ये समस्या मुख्य तौर पर साइनस या टॉन्सिल्स के कारण ही पैदा होगी, इसलिए गरारे करने से आपको मदद मिलेगी। इन सब के अलावा मैं आपको विटामिन डी लेने की भी सलाह दूंगा। बहुत सारे आंकड़े उपलब्ध हैं जो बच्चों में बढ़े हुए टॉन्सिल्स और विटामिन डी की कमी के संबंध की बात करते हैं। बच्चे और बड़े जिन्हें साइनस की एलर्जी है, जिनके साइनस में म्यूकस है, उनमें विटामिन डी की कमी हो सकती है। विटामिन डी की कमी के कारण आपके कान में इन्फेक्शन भी हो सकता है। विटामिन डी के रिसेप्टर आपके शरीर के हर एक सेल में मौजूद होते हैं। ये आपके लगभग प्रत्येक इम्यून सेल में भी मौजूद रहते हैं, तो विटामिन डी लेना इसलिए आपके लिए फायदेमंद रहेगा। आपको कम से कम बीस हजार आयु विटामिन डी लेना चाहिए। मैं इस तरह के मामलों में विटामिन डी लेने पर एक दूसरी रणनीति भी अपनाने की सलाह दूंगा। आप रोजाना विटामिन डी की छोटी खुराक लेने के बजाय हफ्ते में एक बार पचास हजार आयु विटामिन डी ले सकते हैं। ऐसा करके आपको तुरंत फर्क दिखाई देगा और आप म्यूकस को साफ करने की प्रोसेस को तेज बना पाएंगे। अगर आपने नमक की मदद से रेस्पिरेटरी म्यूकस को निकालने पर बना वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे यहाँ देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।